Namaskar Doston, संसद भवन में सेंगोल नहीं संविधान रखा जाना चाहिए, ये मांग अब विपक्ष ने उठाना शुरू कर दिया है। मामला तूल पकड़ने लगा है। दोस्तों, एक साल पहले जिस सेंगोल को हाथ में पकड़कर प्रधानमंत्री अपनी ताकत दिखा रहे थे, अब साल भर के अंदर ही वो सेंगोल बैसाखी बन चुका है। अब भारतीय जनता पार्टी को सहयोगियों का सहारा लेकर संसद तक पहुंचना पड़ा। भारतीय जनता पार्टी के नेता जिस संविधान को बदलने की बात करते थे, अब वक्त ऐसा बदल गया कि सारा का सारा घमंड चकनाचूर हो गया और सेंगोल को हटाकर संविधान रखने की बात होने लगी। असल में दोस्तों, लखनऊ की मोहनलालगंज सीट से समाजवादी पार्टी सांसद आर के चौधरी ने संसद में सेंगोल का मुद्दा छेड़ दिया है। उन्होंने संसद में सेंगोल की जगह संविधान रखने की मांग कर दी है। इस पर राजनीतिक माहौल भी गर्मा गया है। दरअसल नई लोकसभा गठन के बाद गुरुवार को राष्ट्रपति का अभिभाषण चल रहा था। इससे पहले ही सपा सांसद ने सेंगोल को राजा महाराजाओं का प्रतीक बताकर उसे संसद से हटाने की मांग शुरू कर दी। उन्होंने प्रोटेम स्पीकर को लिखी चिट्ठी में कहा था कि सेंगोल राजा महाराजाओं का प्रतीक होता है, इसीलिए इसे संसद भवन से हटा देना चाहिए। सेंगोल की जगह संसद भवन में संविधान की एक विशाल किताब, एक प्रतिमा रखनी चाहिए। सांसद के रूप में शपथ लेने के बाद विरोध दर्ज कराते हुए आर के चौधरी ने प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरि महताब को एक चिट्ठी भी लिखी थी। इस चिट्ठी में लिखा गया था कि सेंगोल की जगह भारतीय संविधान की विशालकाय प्रतिमा स्थापित की जानी चाहिए। सेंगोल राजतंत्र का प्रतीक है, जबकि संविधान देश की स्वतंत्रता, देश के लोकतंत्र का प्रतीक है। दोस्तों, इसके बाद विपक्ष ने इस मुद्दे पर अ, काफी कुछ बोला है, विपक्ष काफी एक्टिव हो गया है। अब इस पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि हमारी पार्टी के सांसद इसलिए ऐसा कह रहे हैं क्योंकि जब सेंगोल पहली बार लगाया गया था तब पीएम narendra modi ने बाकायदा उसे प्रणाम किया था। इस बार जब वो शपथ लेने आए तब शायद वो भूल गए। उसी को याद दिलाने के लिए शायद पार्टी के सांसद ने कुछ इस तरीके का पत्र लिखा है, इस तरीके का बयान दिया है। ये पूछे जाने पर दोस्तों कि उनकी क्या राय है अपने सांसद की बात पर, इस पर अखिलेश यादव ने कहा कि जब सेंगोल लगा था तब उस समय जो मेरी राय थी उसे आप आर्काइव से निकालकर एक बार फिर से चला दीजिए, वही मेरी अभी भी राय है। क्या सेंगोल रखना चाहिए, इस बारे में जब अखिलेश यादव से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जब पीएम narendra modi प्रणाम करना भूल गए तो इसका मतलब यही है कि उनकी खुद भी इच्छा नहीं होगी। सुनिए क्या कह रहे हैं अखिलेश यादव।
मुझे लगता है कि हमारे सांसद इसलिए कह रहे होंगे कि जब पहली बार लगा था तो प्रधानमंत्री जी ने बाकायदा प्रणाम किया था। इस बार शपथ लेते समय शायद वो भूल गए, उसी को याद दिलाने के लिए लगता है मेरे पार्टी के सांसद ने कुछ इस तरह का पत्र लिखा है। जब प्रधानमंत्री जी ही प्रणाम करना भूल गए तो इसका मतलब उनकी भी इच्छा कुछ और होगी।
दोस्तों, सपा सांसद के बयान पर शिवसेना यूबीटी के नेता संजय राउत का भी बयान आया है। उन्होंने कहा है कि संविधान अहम है, हम इंडिया ब्लॉक की बैठक में इस मुद्दे को उठाएंगे। वहीं कांग्रेस और राजद ने सपा की मांग का समर्थन किया है। कांग्रेस सांसद रेणुका चौधरी ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी मनमानी करती आई है, हमेशा से मनमानी ही करती है। उन्हें अपनी मर्जी से संसद में सेंगोल लगा दिया था। सपा की मांग है जो बिल्कुल भी गलत नहीं है। वहीं राजद सांसद मीसा भारती ने कहा है कि सेंगोल को हटाया जाना चाहिए क्योंकि ये लोकतंत्र है, राजतंत्र नहीं है। सेंगोल को म्यूजियम में लगाना चाहिए, वही उसकी जगह है, राजतंत्र का प्रतीक है, इसलिए इसे आप म्यूजियम में लगाइए। आपको बता दें दोस्तों कि नए संसद भवन के बनाने के बाद पीएम narendra modi ने खुद संसद भवन के अंदर स्पीकर की कुर्सी के पास सेनगोल को स्थापित किया था, बाकायदा उसको प्रणाम किया था। सेंगोल को तमिलनाडु के एक मंदिर से लाया गया था, बड़े धूमधाम से इसे संसद में स्थापित किया गया था। खैर, अब देखना यह होगा कि क्या सरकार के लिए ज्यादा जरूरी है, सरकार किसको चुनेगी, सेंगोल को या फिर संविधान को। आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। नमस्कार।